दोस्तों नमस्कार आज के वीडियो में हम आपको सिसिलियन अलापीन वेरियेशन में खिला जाने वाला एक बेहतरीन ट्रैप दिखाएंगे जिसमें फसकर ब्लैक की कुछी चालों में मात हो जाती है तो मैं रविस अपने यूट्यूब चैनल दा मास्टर ट्रिक्स पर एक ब पर हुआ लापीन वेरियेशन खिला गया है पर जो प्लैक के बाद सिस्के बाद हम दी से एन ऑद और ब्लैक के दॉरसिप लेता है और अब बलेंग यहां d5 से e4 को capture कर लेता है इसके बाद फिर देखिए क्या होता है white यहाँ पर खेलता है d5 और d5 खेले जाने से knight पर attack है जो की c6 पर है तो वह e5 पर move करता है और अब इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर white के द्वारा खेला जाता है queen a4 check और इसके बाद queen e4 को capture कर लेता है और अब इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर black खेलता है knight g6 और knight g6 खेले जाने के बाद white यहाँ पर खेलता है knight b5 और knight b5 खेले जाने से देखिए यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर bishop से इस knight को capture किया जा सकता है लेकिन उसके बाद white यहाँ पर क्या करेगा अपने bishop से black की bishop को capture कर लेगा जिसके बाद देखिए black की queen trap हो जाएगी क्योंकि इस check को defend करने का black के पास अब और कोई रास्ता नहीं है queen को d7 पर लाना पड़ेगा और उसके बाद bishop से इस queen को capture कर लिया जाएगा तो यहाँ पर black की queen चले जाएगी तो फिलहाल ऐसा नहीं होता है हम वापस आते हैं यहाँ पर black के द्वारा खिला जाता है knight yap6 यानि कि black का इरादा यहाँ पर white की queen पर attack करने का है लेकिन यह black से blender हो गया क्योंकि उसका खेल खत्म हो गया कैसे चलिए देखते हैं अब black यहाँ पर खेलता है knight d6 और अब देखिए यहाँ पर black की checkmate हो गई तो black e7 को कहीं move नहीं कर सकता है क्योंकि सामने e4 पर queen है तो इस तरीके से black का खेल कुछी चालों में खत्म हो गया तो अभी के लिए बस इतना ही प्लीज सब्स्राइब थेंक्यू